Hello friends, welcome back to my channel. तो आप सब कैसे हो? आई होप आप सब बढ़िया होंगे, ठीक ठाक होंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की जो रेसिपी है वो है Galgal के अचार की रेसिपी। जो अचार बनेगा वो खट्टा मीठा बनेगा। Galgal के इस अचार की एक और ख़ासियत है, क्योंकि इसके अंदर जाएगा जो छुआरा होता है वो जाएगा और नारियल यानी कि खोपा और साथ में जाएगी सूखी लाल मिर्च। और ये सच में ही Galgal के अचार में तीनों चीज़ें बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती हैं। और जो ये अचार की रेसिपी है वो मैंने अपने फादर इन लॉ से सीखी है, क्योंकि वो अचार बहुत तरह के अचार बनाते थे। तो इनमें से एक है Galgal का अचार, जो कि वो इस तरीके से बनाते थे, छुआरे डालकर और नारियल डालकर। जब मैंने फ़र्स्ट टाइम खाया था तो मैंने, मैं बड़ी हैरान रह गई थी कि छुआरे का अचार और जो है नारियल का अचार Galgal के अचार में डालकर बनाया जा सकता है और वो भी खट्टा मीठा बनाया जा सकता है। मुझे फ़र्स्ट टाइम पता लगा था और जब मैंने फ़र्स्ट टाइम ट्राई किया था मुझे बहुत पसंद आया था। तो इसी तरह से मैंने उनसे जो है Galgal के अचार की रेसिपी वो जब बनाते थे तो मैंने सीख ली थी। तो कुछ हद तक मैंने सीखी है और वो तो मेरे फैमिली मेम्बर्स ही बता सकते हैं कि मैं उन जैसा बनाती हूँ या नहीं बनाती हूँ। तो इस तरह से मैंने उनसे सीखा है। तो चलिए अचार बनाते हैं। तो मैंने क्या किया है कि जो Galgal है उसको अच्छी तरह से वॉश कर लिया था और वॉश करने के बाद उसको अच्छी तरह से सूखे कपड़े से साफ़ कर लेंगे, जिससे कि पानी की एक भी बूंद उसके अंदर ना रहे। तो उसके बाद हमने इस तरह से इसको छोटे पीसेस में काट लिया है। आप चाहो तो अपने हिसाब से छोटे या बड़े साइज़ में काट सकते हैं। जैसे ही इसको काट लेंगे हमने इसको एक डिब्बे में डाल देना है और डालेंगे प्लास्टिक के या सेरेमिक या कांच के बर्तन में। तो मैंने ऐसे ही प्लास्टिक के एक डिब्बे में डाल दिया है, जिसको कि मैं दो या तीन घंटे के लिए नमक डालकर छोड़ दूँगी। नमक डालने का कारण ये है कि जितना भी Galgal के अंदर एक्स्ट्रा पानी होगा वो निकल जाएगा और ये पानी हमने फेंकना नहीं है, इसको हम अचार बनाते समय यूज़ करेंगे। तो ये पानी हम एक बाउल में या कंटेनर में जिस चीज़ में भी जितना भी आपके पास पानी होगा वो निकाल कर रख लेंगे। साथ ही में मैंने लिए है खट्टा मीठा अचार है, तो उसमें लिए है मैंने शक्कर, आप चाहो तो गुड़ भी यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए इसी के साथ मैंने ले लिए हैं छुआरे और छुआरे लिए हैं और छुआरे आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। साथ ही में मैंने लिया है नारियल यानी कि खोपा और इसके साथ ही मैंने ले लिया है काला नमक और काली मिर्च। तो ये है पिसी हुई काली मिर्च और हम ले लेंगे सूखी लाल मिर्च, कलौंजी, हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला, साथ ही में ले लेंगे नमक, थोड़ी सौंफ लेंगे और लेंगे मेथी, हींग और काली मिर्च साबुत। तो ये खड़े मसाले हैं। इसके बाद हम ले लेंगे एक कढ़ाई। कढ़ाई को हम गैस पे रखेंगे, गैस ऑन करेंगे और इसमें डाल देंगे थोड़ा सा तेल। तो तेल हमने ज़्यादा मात्रा में नहीं लेना है और तेल को अच्छी तरह से गर्म कर देंगे। उसके बाद गर्म करने के बाद गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और इसमें डाल देंगे सौंफ, मेथी दाना और काली मिर्च साबुत। ये डाल देंगे और इसको पकने देंगे। जैसे ही ये थोड़ा सा भुन जाए तो इसके अंदर डाल देंगे हम सूखी लाल मिर्च और इसको भी हम थोड़ी सी देर ही भूनने देंगे। हमने ज़्यादा देर कोई भी चीज़ को नहीं भूनना है। इसके बाद हम डाल देंगे कलौंजी, हींग, साथ ही में डाल देंगे नमक, हल्दी, गरम मसाला, लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च भी हम अपने हिसाब से डाल सकते हैं, अगर तीखा खाते हैं तो थोड़ी ज़्यादा डाल लीजिए। उसके बाद डाल देंगे पीसी हुई काली मिर्च और काला नमक। इसमें नमक आप देख कर डालें क्योंकि हमने Galgal काटते समय भी नमक डाला था। गैस को फिर से ऑन कर देंगे। गैस हमने इसलिए बंद किया था क्योंकि जो खड़े मसाले हैं या सूखे मसाले हैं वो जले ना, इसलिए। और इसके बाद हमने क्या करना है, जो Galgal का पानी है हमने साइड में रख रखा है, अब उसको भी हम धीरे धीरे करके इसके अंदर डालते जाएंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसको पकने देंगे इसके अंदर अच्छी तरह से। जैसे ही पानी अच्छी तरह से पक जाएगा तो इसके अंदर डाल देंगे हम शक्कर या गुड़। तो इसको भी अच्छी तरह से पका लेंगे और इसको जब तक हमने पकाना है जब तक कि ये गाढ़ा ना हो जाए। थोड़ी देर पकने के बाद इसमें डाल देंगे हम छुआरे और छुआरों के साथ ही हम डाल देंगे लंबे आकार में कटा हुआ नारियल और इसको भी इसके अंदर अच्छी तरह से पका लेंगे। जैसे ही ये अच्छी तरह से पक जाए, यानी कि थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए, तो इसके अंदर डाल देंगे कटी हुई Galgal और Galgal को मिक्स करते करते ही ये पकना शुरू हो जाती हैं। तो ज़्यादा देर हमने इसको नहीं पकाना है, इसको हमने तुरंत ही खाना हो तो ही ज़्यादा देर पकाया जाता है, वरना ये ख़राब होने के चांसेस रहते हैं। तो इसको ज़्यादा देर हम नहीं पकाएंगे, इसको हमने थोड़ी देर ही पकाना है बस। और इसके बाद हमने गैस को बंद कर देना है और इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो देखिए ठंडा हो चुका है और देखिए इसमें कितना पानी फिर से निकल चुका है। तो ये पानी हमने ज़्यादा जो पतला नहीं रखना है। तो हमने क्या करना है कि जितनी भी Galgal है उसको हम इस तरह से या तो सेरेमिक के कंटेनर में या फिर आप प्लास्टिक का या कांच का भी ले सकते हैं। तो मैंने इस तरह से ये बिल्कुल ड्राई ड्राई सी थोड़ी सी जो Galgal है वो निकाल दी है। जो उसका मसाला है और पानी है वो फिर से हम दोबारा से गैस पर रखकर इसको पकाएंगे, जिससे कि हम इसको गाढ़ा करेंगे और ये तभी अच्छा लगेगा, वरना पानी पानी सा लगेगा। तो मैंने ये एक जार में डाला था, पर ये एक जार में आया नहीं, तो मैंने छोटा सा एक जार और ले लिया है। तो इसी तरह से हमने इसको टेस्ट भी करके देख लेना है कि अगर आपको खट्टा अगर ज़्यादा लगता है तो इसके अंदर हम दोबारा से जब हम पकाएंगे तो शक्कर डालेंगे। तो मैंने इसी तरह से इसमें थोड़ी और शक्कर डाल ली है क्योंकि मुझे थोड़ा मीठा कम लग रहा था। हम थोड़ा इस बार ज़्यादा मीठा जो है अचार बनाएंगे। बिल्कुल खट्टा हो जाता है क्योंकि ये थोड़ी देर बाद असर करता है। तो इसको हमने बहुत ही अच्छी तरह से थिक बना लिया है। देखिए मैंने कितनी गाढ़ी इसकी जो मसाला और जो ग्रेवी सी है वो कर ली है। तो इसी तरह से ये गाढ़ा होना चाहिए और इसके बाद इसमें हम सारा जो जितना भी अचार है वो इसके अंदर डाल देंगे और फिर इसको चला लेंगे। तो ये जो ग्रेवी सी है ना जो इसकी, वो ही बहुत टेस्टी लगती है, पर ये पानी पानी नहीं होनी चाहिए, ये थोड़ा गाढ़ा होना चाहिए। तो देखिए अचार मेरा बनकर रेडी हो चुका है। ये देखिए कितना ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है अगर आप इस तरह से बनाते हैं तो। मैं तो बोलते बोलते भी मेरे मुंह में पानी आ रहा है। तो आप भी इसी तरह से ट्राई कीजिए, आपको भी ये अचार अगर आप इस तरह से बनाएंगे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगने वाला है। तो चलिए, अगर आपको आज की ये मेरी recipe पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए।